The Black Aeroplane क्या चैप्टर ये देखते हैं। The moon was coming up in the east behind me and the stars were shining in the clear sky above me. There wasn't a cloud in the sky. I was happy to be alone high above the sleeping countryside. तो एक पायलट है जो फ्लाइट उड़ा रहा है और वो बोल रहा है कि स्काई में कोई क्लाउड नहीं था, एकदम क्लियर था स्काई, स्टार्स थे मेरे ऊपर, मेरे ईस्ट साइड में मून था। I was flying my old Dakota airplane aeroplane over France back to England. वो इंग्लैंड लेकर जा रहा था अपना फ्लाइट को और वो ड्रीम कर रहा था अपना हॉलीडे के बारे में और ये सोच रहा था कि हम अब अपने फैमिली से मिलेंगे, ब्रेकफास्ट करेंगे। I looked at my watch, one thirty in the morning. आधा रात का डेढ़ बज रहा था और ये सोचा कि हम फ्रांस के ऊपर हैं, मतलब इसका फ्लाइट फ्रांस के ऊपर से क्रॉस कर रहा था, तो इसको लगा कि अब पेरिस कंट्रोल रूम में कॉल कर देते हैं। I should call Paris control room soon, I thought as I looked down past the nose of the aeroplane. जब वो एरोप्लेन के सामने देखा तो उसको दिख रहा था कि पूरा सिटी दिख रहा है उसको पेरिस का। फिर वो रेडियो ऑन किया और बोला, Paris control, Dakota D S double zero double eight here, can you hear me? ये बोल रहा है I am on my way to England, over. जिस तरह से रेडियो में बात किया जाता है। तो कंट्रोल रूम से आया कि सुनाई दे रहा है आपका आवाज़ और ट्वेल्व डिग्रीज वेस्ट की तरफ टर्न करिए, आपका पैसेज क्लियर है। फिर ये मैप चेक किया, कंपास देखा, switched over to my second and last fuel tank and turned the Dakota twelve degrees towards west England. वो इंग्लैंड की तरफ टर्न किया और ये सोच रहा है कि हम तो ब्रेकफास्ट तक पहुंच जाएंगे। अब अपना ये इंग्लिश ब्रेकफास्ट इमेजिन कर रहा है। सब कुछ काफ़ी सही जा रहा था। पेरिस 150 किलोमीटर्स पहले पार हो चुका था और अब इसको क्लाउड्स दिखने लगा था, तूफान का क्लाउड्स बहुत बड़ा बड़ा था, पहाड़ के जितना बड़ा सामने में खड़ा दिख रहा था। अब ये सोच रहा है कि ना हम उसके ऊपर से पार करके ले जा सकते हैं, ना साइड से, अंदर घुस गए तो कुछ दिखने वाला नहीं है और ना ही फ्यूल है कि हम इधर उधर से होकर जाएं, तो हमको अब पेरिस ही वापस जाना पड़ेगा। लेकिन इसका इतना मन था कि हम अपने फैमिली के पास जाएं, ब्रेकफास्ट करें, तो इसको लगा कि हम रिस्क ले ही लेते हैं और ये क्लाउड के बीच में घुस गया। क्लाउड के अंदर जाते इसको कुछ नहीं दिख रहा था, सब कुछ ब्लैक, एकदम इम्पॉसिबल हो गया दिखना। The old aeroplane jumped and twisted in the air. Aeroplane भी एकदम डगमगा गया। ये अपना कंपास की तरफ देखा तो उसको विश्वास नहीं हुआ कि क्या हो रहा था। कंपास सिर्फ राउंड एंड राउंड घूम रहा है, इसका मतलब कंपास खराब हो गया। रेडियो काम नहीं कर रहा है, पेरिस कंट्रोल पेरिस कंट्रोल ये बोल रहा है लेकिन कुछ सुनाई नहीं दे रहा। तो रेडियो भी नहीं, कंपास भी नहीं, इसको कुछ दिख भी नहीं रहा है, ये तूफान में खो गया।
Then in the black clouds quite near me, इसको वही क्लाउड्स के बीच से फिर एक साइड में और प्लेन दिखा। एक दूसरा पायलट था और वो उसको हाथ से इशारा कर रहा है कि मेरे को फॉलो करो। और वो दूसरा वाला फ्लाइट इससे थोड़ा सा आगे गया कि इसको गाइड कर सके। और वो गाइड कर करके ये ये भी एक ओबीडियंट चाइल्ड के जैसे फॉलो किया और तूफान से निकल गया। After half an hour the strange black aeroplane was still there in front of me. वो एरोप्लेन भी ब्लैक कलर का था जो उसको गाइड कर रहा था। तो आधा घंटा से इस तरह हो गया। Now there was only enough fuel in the old Dakota's last tank to fly for five to ten minutes more. अब इसके इंजन में खाली पाँच से दस मिनट तक का फ्यूल बचा रह गया था, तो इसको डर लगने लग गया और देखा कि अचानक से अब तो हम डाउन जा रहे हैं। ये फॉलो करते गया, सडनली ये क्लाउड से बाहर आ गया और इसको दो इस तरह से लाइन दिख रहा था, two straight lines in front of me, इस तरह से जैसा एयरपोर्ट में होता है। तब ये समझ गया कि अरे ये तो एयरपोर्ट है, चलो हम सेफ हैं। अब ये इधर उधर दूसरा फ्लाइट ढूंढ रहा है तो वो उसको मिला ही नहीं, तो इसको लगा कि ठीक है वो पहले ही लैंड हो गया होगा। जब ये लैंड किया तो ये कंट्रोल टावर में जाकर बोला कि दूसरा पायलट कहाँ है जिसका फ्लाइट अभी अभी लैंड हुआ, क्योंकि हमको उसको थैंक यू बोलना है। तो ये इसको स्ट्रेंजली देख रही है। She looked at me very strangely and then laughed. Another aeroplane, ऊपर कहाँ से और दूसरा प्लेन है, इतना तूफान में सिर्फ आपका ही एरोप्लेन रेडार में दिखा। So who helped me to arrive there safely without compass और रेडियो। तो अब ये सोच रहा है कि हमको कौन हेल्प किया बिना रेडियो बिना कंपास के, और कोई फ्यूल भी नहीं था अब तो मेरे टैंक में, तो कौन इस तरह से मेरे को हेल्प किया। Why was the pilot on the strange black aeroplane flying in the storm without lights? Sorry, who was the, कौन था वो पायलट जो इस तरह से हमको हेल्प किया। सो, ये उसके लिए एक मिस्ट्री रह गया। This is the chapter the Black Aeroplane.